Hello students, myself Sandeep Chaudhary and welcome to textile 2020। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ने वाले हैं multiple box motion. इस टॉपिक के लिए मेरे पास बहुत सारे व्यूअर्स की रिक्वेस्ट आई थी, इसलिए मैं आज इस टॉपिक पे वीडियो बना रहा हूँ। मेरे पास दूसरे टॉपिक्स के लिए भी वीडियो आ रहे हैं, स्पिनिंग वीडियोस के लिए, डबल लिफ्ट डबल सिलेंडर डोबी के लिए, क्रॉस बॉर्डर डोबी के लिए। मैं उन सभी टॉपिक्स पे आपको धीरे-धीरे वीडियो बना कर दूंगा। पिछले टू वीक्स में मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए मैं टाइमली वीडियो अपलोड नहीं कर पाया, लेकिन अब आपको टाइमली वीडियो मिलते रहेंगे। आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए। जो भी आपने मुझसे रिक्वेस्ट किए हैं टॉपिक, मैं उन पे काम कर रहा हूँ। स्पिनिंग के वीडियोस भी मैं बनाऊँगा। कुछ स्टूडेंट्स ने डाइंग के वीडियोस के लिए रिक्वेस्ट की है, दूसरे टॉपिक्स के लिए भी रिक्वेस्ट आई हैं जिन पे मैं काम कर रहा हूँ, और आपको टाइमली वो वीडियो मिलते जाएंगे। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे multiple box motion. Basically multiple box motion क्या होते हैं ये आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे। कितने टाइप्स के होते हैं, अलग-अलग टाइप्स में कौन-कौन से हैं multiple box motion, उनकी कंस्ट्रक्शन क्या है, उनकी वर्किंग क्या है। ये काफ़ी लंबा टॉपिक है तो इसको हम दो या तीन वीडियोस में डिस्कस करेंगे। तो आज के वीडियो में हम इसके इंट्रोडक्शन और किसी भी एक multiple box motion के टाइप को डिस्कस करेंगे। और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं what is multiple box motion. Multiple box motion क्या होते हैं? जिस प्रकार से हम फैब्रिक प्रोड्यूस करते हैं लूम के ऊपर, अगर हम सिंगल कलर weft यूज कर रहे हैं तो लूम के अंदर दोनों साइड एक एक शटल बॉक्सेस होते हैं। तो अगर हम सिंगल कलर weft यूज कर रहे हैं तो उस एक शटल से ही हम पूरा फैब्रिक प्रोड्यूस कर सकते हैं, अगर हमारा फैब्रिक सिंगल कलर में प्रोड्यूस करना है। या अगर हमें कुछ इंटरवल के बाद दूसरा कलर डालना है तो हम weft को चेंज करके कर सकते हैं। लेकिन अगर हम मल्टी कलर फैब्रिक प्रोड्यूस करना चाहते हैं, जैसा कि डोबी के अंदर या जैकार्ड के अंदर हम अलग-अलग प्रकार के डिज़ाइन प्रोड्यूस करते हैं, जिसके अंदर बहुत सारे कलर के weft हमें इंसर्ट करने पड़ते हैं, फैंसी ट्विल है, एक्स्ट्रा weft फिगरिंग स्पॉट हैं, इस टाइप की वीव्स के अंदर हमें अलग-अलग कलर के weft को इंसर्ट करना पड़ता है। तो उस केस में हम चाहते हैं कि हमारी लूम के अंदर एक से ज़्यादा कलर के weft को इंसर्ट करने के लिए शटल्स का अरेंजमेंट होना चाहिए। तो उस अरेंजमेंट को हम multiple box motion कहते हैं। जो हमारी नॉर्मल लूम होती है जिसके अंदर हम प्लेन फैब्रिक प्रोड्यूस करते हैं, single fabric single colour fabric produce करते हैं, उसके अंदर दोनों तरफ एक एक शटल बॉक्स होते हैं। तो शटल एक बॉक्स से दूसरे बॉक्स तक ट्रेवल करके अपनी पिकिंग करती है, फिर वापस वही शटल उस बॉक्स से चल के वापस उस दूसरे शटल बॉक्स में आ जाती है। तो दोनों तरफ सिंगल शटल बॉक्स होते हैं। लेकिन मल्टीपल शटल बॉक्स में या multiple box motion loom के अंदर एक तरफ अगर एक शटल बॉक्स है तो दूसरी तरफ हम तीन या चार शटल बॉक्सेस का यूज कर सकते हैं, या दोनों तरफ भी हम दो दो शटल बॉक्स, दो शटल बॉक्स इस साइड, दो शटल बॉक्स इस साइड यूज कर सकते हैं, या four into four box motion के अंदर चार शटल बॉक्स लेफ्ट साइड में और चार शटल बॉक्स राइट साइड में, दोनों साइड में चार चार शटल बॉक्स भी यूज कर सकते हैं। अलग अलग प्रकार के शटल box motion अलग अलग लूम्स में यूज किए जाते हैं। वो डिपेंड करता है किस टाइप का फैब्रिक हमें प्रोड्यूस करना है, उसके हिसाब से हम इसको यूज कर सकते हैं। अब बात आती है कि multiple box motion कितने टाइप्स के होते हैं। तो ये बेसिकली दो टाइप्स के होते हैं। पहला है drop box motion loom, जिसके अंदर हम box motion को ड्रॉप करके उनकी पोजीशन को रेस बोर्ड के सामने लाके शटल को यूज करते हैं weft इंसर्ट करने के लिए, उसे drop box motion loom बोलते हैं, या उसे drop box multiple box motion बोलते हैं, जिसके अंदर हम ड्रॉप करते हैं box motion को, या बॉक्सेस को, जो शटल बॉक्सेस हमने लिए हैं, चार शटल बॉक्सेस लिए हैं, तो उनको ड्रॉप करके या राइज करके हम लूम के अंदर अलग अलग कलर के weft की पिकिंग करते हैं। एक हो, दूसरा टाइप है Circular box motion. उसके अंदर Circular box motion के अंदर हम सर्कल में शटल्स को यूज करते हैं, और जैसा आप डायग्राम में देख सकते हैं Circular box motion के अंदर हमने सर्कल में चार शटल बॉक्सेस को अरेंज किया हुआ है। वो सर्कुलर रोटेट करके अलग अलग शटल को रेस बोर्ड के सामने लाते हैं और रेस बोर्ड के ऊपर शटल मूव करते हैं। और drop box motion उसके साइड में दूसरा डायग्राम है, उससे आप देख सकते हैं कि drop box motion में इस टाइप का अरेंजमेंट होता है, जिसमें वन टू थ्री फोर ऐसे चार शटल बॉक्स होते हैं। तो अगर हमें सेकंड शटल को इंसर्ट करना है तो हम सेकंड बॉक्स को रेस बोर्ड के सामने ले आते हैं, फोर्थ इंसर्ट करना है तो फोर्थ को रेस बोर्ड के सामने ले आते हैं। तो ये दो टाइप के box motion हम यूज करते हैं। इनके भी फिर आगे जाके और ज़्यादा क्लासिफिकेशन अगर हम डिस्कस करें तो सर्कुलर की अलग क्लासिफिकेशन है, ड्रॉप बॉक्स की अलग है, अलग अलग टाइप के मोशन होते हैं, जैसे Eccles drop box motion है, Cowburn box motion है, Pick at will motion है, पिक एट पिक मोशन है। तो ये अलग अलग टाइप के multiple box motion है जो शटल लूम्स के अंदर यूज किए जाते हैं। तो इस टाइप के बॉक्सेस हम यूज करते हैं। अब बात करते हैं classification of multiple box motion या ड्रॉप बॉक्स लूम्स। तो क्लासिफिकेशन के लिए हम टू इंटू वन टाइप का box motion यूज कर सकते हैं। टू इंटू वन में दो शटल बॉक्स लूम के एक साइड में होंगी और एक शटल बॉक्स दूसरी साइड होगी। तो लेफ्ट साइड में अगर दो बॉक्स हैं तो राइट साइड में एक बॉक्स मिलेगा। इसके अंदर हम दो शटल बॉक्स, दो शटल्स का यूज कर सकते हैं दो बॉक्सेस में।
टोटल थ्री बॉक्सेस हैं तो हम दो शटल को, दो कलर के वेफ्ट को इस टाइप की मिक्सिंग करने के लिए, वेफ्ट मिक्सिंग करने के लिए हम इस box motion का यूज कर सकते हैं। बट इसके अंदर लिमिटेशन ये है कि हम इसके अंदर odd number of picks insert नहीं कर सकते। मान लीजिए हमने दो बॉक्स लिए, दोनों में दो अलग अलग कलर लिए, एक में रेड एक में येलो, तो ये पॉसिबल नहीं है कि हमने पहले एक पिक इंसर्ट कर दी रेड की, फिर दूसरी पिक हम इंसर्ट कर दें येलो की, क्योंकि जो यहाँ से हमने दो, अगर हमारे लेफ्ट साइड में दो बॉक्स हैं उसमें से रेड कलर का वेफ्ट चला और वो राइट साइड में पहुंच गया, तो उसने वो एक बॉक्स जो है वो ऑक्यूपाई कर लिया। अब यहाँ पर जो दूसरी शटल है उसको वहां पर जाकर रेस्ट करने के लिए दूसरा बॉक्स अवेलेबल नहीं है, तो जब तक वो रेड कलर का वेफ्ट दोबारा वापस अपने बॉक्स में नहीं आएगा तब तक येलो कलर वहां पर नहीं जा सकता। तो टू इंटू वन के अंदर हमें पेयर में पिक इंसर्ट करनी पड़ती है। रेड की दो पिक जाएंगी, येलो की दो पिक जाएंगी, इस प्रकार से हम वेफ्ट की मिक्सिंग कर सकते हैं two into one box motion में। Two into two box motion में हम दोनों तरफ दो दो शटल बॉक्सेस का यूज करते हैं, इस तरफ भी दो बॉक्स, उस तरफ भी। टोटल हमने चार बॉक्सेस का यूज किया, फोर बॉक्सेस हमने यूज किए। अब उसके अंदर हम तीन शटल बॉक्स, तीन शटल अलग अलग कलर की यूज कर सकते हैं। दो इस, इस साइड जो हमारे दो बॉक्स हैं उसमें दो कलर डाल सकते हैं, उस साइड जो दो बॉक्स हैं उनमें एक को खाली रख सकते हैं, एक को हम तीसरा कलर दे के यूज कर सकते हैं। तो अब इस केस में भी अगर हम तीन शटल बॉक्स यूज करते हैं तो हमें पेयर में पिक इंसर्ट करनी पड़ेगी। ओड नंबर अगर हम सिंगल पिक इंसर्ट करना चाहते हैं तो वो नहीं कर सकते क्योंकि हमने तीन शटल यूज किए हैं अलग अलग कलर। लेकिन अगर चार बॉक्सेस यूज कर लें, दो इस तरफ और दो उस तरफ, और दो शटल बॉक्स को हम यूज करें, दो शटल हम यूज करें अलग अलग कलर की, तो पॉसिबल है कि हम सिंगल पिक को भी इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे यहां से एक कलर की शटल हमने इंसर्ट की, वो एक बॉक्स में जाके रेस्ट करेगी, उसके बाद उसको वापस लाने की जरूरत नहीं है, उस साइड हमारे पास एक और बॉक्स खाली है तो हम दूसरे कलर की शटल को उस बॉक्स में पहुंचा सकते हैं। तो सिंगल वेफ्ट को भी हम इस टाइप के box motion में इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है two into one, four into one, six into one. इस टाइप का अरेंजमेंट भी हम कई लूम्स के अंदर यूज करते हैं। टू इंटू वन हमने पहले भी डिस्कस किया, दो बॉक्स इस तरफ होंगे, एक बॉक्स उस तरफ होगा, जिसमें हम दो कलर के वेफ्ट को इंसर्ट कर सकते हैं। फोर इंटू वन जिसके अंदर फोर बॉक्स एक साइड में होंगे, एक बॉक्स दूसरी साइड में होगा, लेफ्ट साइड में फोर, राइट साइड में एक। तो इस केस में हम चार वेफ्ट इंसर्ट कर सकते हैं अलग अलग कलर के, क्योंकि चार बॉक्सेस यूज किए हैं हमने। लेकिन इसमें कंडीशन ये है कि पेयर में पिक्स भेजनी पड़ेगी क्योंकि दूसरी साइड एक बॉक्स है। जिस भी लूम में एक साइड में बॉक्स ज्यादा है, दूसरी साइड सिंगल बॉक्स है, तो हमें पेयर में ही पिक इंसर्ट करनी पड़ेगी। सिंगल पिक इंसर्ट करके हम नेक्स्ट कलर को इंसर्ट नहीं कर सकते उस टाइप की लूम। सिक्स इंटू वन में छह बॉक्स एक साइड होंगे, एक बॉक्स दूसरी साइड होगा। इसके अंदर भी हम छह कलर की मिक्सिंग कर सकते हैं।
नेक्स्ट जो टाइप है वो है two into two, four into four, three into three. तो दो टू इंटू टू में टू बॉक्सेज इस साइड, टू बॉक्सेज दूसरी साइड, फोर इंटू फोर में फोर इस तरफ, फोर उस तरफ, टोटल एट बॉक्स हैं। तो हम उन एट बॉक्सेस के लिए छह शटल का यूज कर सकते हैं, सात का भी यूज कर सकते हैं, सात अलग-अलग कलर की शटल हम यूज कर सकते हैं अगर हमें पेयर में इंसर्ट करनी। अगर हम अलग-अलग कलर चाहते हैं तो चार कलर इस तरफ यूज कर सकते हैं, चार बॉक्स उस साइड खाली रख सकते हैं। तो जैसे ही पहला कलर जाएगा इस तरफ से तो पहले बॉक्स को ऑक्यूपाई कर लेगा, दूसरा कलर जाएगा दूसरे बॉक्स को कर लेगा, तीसरा कलर तीसरे को, चौथा चौथे को। तो हम चार सिंगल पिक एक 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 के ऑर्डर में हम चार अलग-अलग कलर इंसर्ट कर सकते हैं। इसी प्रकार से थ्री इंटू थ्री में भी हम तीन बॉक्स इस तरफ, तीन बॉक्स उस तरफ यूज करते हैं। Four into four box motion को Pick at will loom भी बोला जाता है, क्योंकि हम अपनी इच्छा से जिस भी पिक को इंसर्ट करना चाहते हैं, जिस भी कलर को इंसर्ट करना चाहते हैं, उसकी पोजीशन को रेज या लोअर करके एडजस्ट करके हम अपने हिसाब से अपनी इच्छा से Pick at will, हमारी इच्छा से हम पिक को इंसर्ट कर सकते हैं four into four box motion के अंदर। तो ये pick and, pick at will, इस box motion four into four box motion को Pick at will motion भी बोला जाता है। Four into one, two into one, six into one, इसको पिक एंड पिक लूम भी बोला जाता है, जिसके अंदर हम पेयर में पिक इंसर्ट करते हैं। Pick at will जिसमें हम अपनी इच्छा से कोई भी कलर इंसर्ट कर सकते हैं। तो two into one, four into one, six into one, ये पिक एंड पिक लूम भी बोला जा सकता है इनको। और फोर इंटू फोर को Pick at will loom बोला जाता है, Pick at will motion इसीलिए उसका नाम दिया गया है, हम अपनी इच्छा से कलर को इंसर्ट कर सकते हैं। तो ये कुछ क्लासिफिकेशन थी अलग-अलग टाइप के box motion की। अब इनमें से हम एक मोशन डिस्कस करेंगे, Pick at will motion, कि Pick at will motion क्या होता है, उसमें कौन-कौन से पार्ट होते हैं और वो कैसे काम करता है। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। आप हमें फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, हमारा facebook page है textile help dot O R G. Instagram पे फॉलो कर सकते हैं textile help underscore official. हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं textile help dot O R G. आप हमसे कॉन्टैक्ट करने के लिए हमें इंस्टाग्राम पे या मैसेंजर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much for watching.